Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम कर रहे थे एट्थ क्लास को, जिसमें हमने आधा चैप्टर कर लिया था। हमने यहाँ तक पढ़ लिया था महिला सशक्तिकरण के लिए जो कानून बनाए गए हैं, हिंदू उत्तराधिकार दत्तक ग्रहण संरक्षण अधिनियम, दहेज निषेध अधिनियम, बाल विवाह निषेध अधिनियम, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, 1956 है हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम, दहेज निषेध अधिनियम 1961 है और बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 आपको याद रखना है। तो चलिए उसके बाद हम पढ़ते हैं मतदान प्रक्रिया। विद्यालय में बाल संसद के चुनाव हो रहे थे। सभी विद्यार्थी मतपत्र पर निशान लगाकर अपनी पसंद के कक्षा प्रतिनिधि का समर्थन कर रहे थे। तभी गीता शिक्षक से पूछती है कि गुरुजी, क्या विधानसभा और लोकसभा के लिए भी प्रतिनिधियों का चुनाव इसी तरह से किया जाता है? तो गुरुजी ने बताया कि अब अधिकांश चुनावों में ईवीएम यानी electronic voting machine, full form याद रखिएगा ईवीएम की, अब इसका उपयोग जो है, प्रयोग जो है वह किया जाता है। ईवीएम के प्रयोग में मतपत्र पर मोहर लगाने के स्थान पर मशीन का बटन दबाकर अपने पसंद के उम्मीदवार को वोट दिया जाता है। तो याद हो आपको कि हमारे जब माता-पिता थे तो उस वक्त ये कार्य किया जाता था, वहां पर अंगूठे से मोहर लगाई जाती थी, ठीक है। लेकिन अब ईवीएम जो है वह आ चुका है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। तो यहाँ पर मशीन का बटन दबाकर हम अपने पसंदीदा उम्मीदवार को वोट देते हैं। एक ईवीएम द्वारा अधिकतम 16 उम्मीदवारों को वोट दिया जा सकता है। इनमें से अंतिम बटन नोटा विकल्प का होता है, यानी कि यदि कोई भी उम्मीदवार आपको पसंद नहीं है तो आप इस विकल्प को चुनते हैं। इस प्रक्रिया में मतदान केंद्रों का निर्धारण, मतदाता सूची का प्रकाशन, उम्मीदवारों की सूची, ईवीएम को चुनाव हेतु तैयार करना आदि कार्य शामिल है। तो यहाँ तक हमने पढ़ा, तो यहाँ हमें बस इतना ही पता चल पाया है, हमने जो पैराग्राफ पढ़ा जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट लाइन है, एक तो ईवीएम की फुल फॉर्म आपको, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ठीक है। और उसके बाद देखिए एक वर्ड और आया है नोटा। तो कई बच्चों को नहीं पता होगा नोटा क्या होता है। तो देखिए, चुनाव में खड़े उम्मीदवारों में से किसी भी उम्मीदवार को अगर मतदाता उपयुक्त नहीं मानता है तो वह अंतिम button none of the above button दबाकर अपना मत सुनिश्चित कर सकता है। तो अब ऐसा भी नहीं है कि आपको एक जो है उम्मीदवार पसंद नहीं है, दूसरा भी पसंद नहीं है, तो आपको इन दोनों में से एक चुनना होगा, ठीक है। आपके पास जो है वो विकल्प रहता है नोटा का, आपको कोई नहीं पसंद है तो आप नोटा पर दबा सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट देखिए, प्रत्येक मतदान केंद्र के लिए जिला निर्वाचन अधिकारी कलेक्टर द्वारा एक मतदान दल का गठन किया जाता है। मतदान दल में एक पीठासीन अधिकारी व अन्य मतदान अधिकारी होते हैं। अब देखिए, यहाँ पर ये वाली लाइन को आप ध्यान से देखिए, आपके एग्ज़ाम में, रीट के एग्ज़ाम में ये आ चुकी है, ठीक है, ध्यान देना है आपको। मतदान दल में एक पीठासीन अधिकारी होता है, ठीक है, अन्य मतदान अधिकारी भी होते हैं और एक पीठासीन अधिकारी भी होता है। ये आपके एग्ज़ाम में जो है क्वेश्चन पूछा गया था, तो क्वेश्चन तो इन्हीं बुक्स में से पूछे जाते हैं। मतदान केंद्र में प्रवेश करते ही मतदाता के नाम का मतदाता सूची से मिलान किया जाता है कि जो मतदाता आया है उसका सूची में नाम है या नहीं। उसके बाद मतदाता के बाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर अमिट स्याही लगाई जाती है। मतदाता रजिस्टर में उसके हस्ताक्षर करने के बाद मतदाता ईवीएम मशीन पर वोट डालने के लिए मतदान कैबिन में प्रवेश करता है। वहाँ वह ईवीएम का बटन दबाकर गुप्त रूप से अपना वोट डालता है और इस प्रकार मतदान प्रक्रिया पूरी हो जाती है। आजकल ईवीएम के साथ वीवीपीएटी का भी उपयोग किया जाता है। संबंधित रिटर्निंग अधिकारी अपने सम्मुख उम्मीदवार या उसके प्रतिनिधि की उपस्थिति में ईवीएम के मतों की गणना करवाता है और परिणाम जो है उसकी घोषणा करता है, ठीक है। तो प्रैक्टिकल तो आप सभी ने देखा है, सभी लोग जो हैं वोट डालने जाते ही हैं। वीवीपीएटी, इसकी फुल फॉर्म देखिए, voter verifiable paper audit trail, ठीक है, ये याद रखना है। एक तो आईवीएम की, दूसरे वीवीपीएटी की और नोटा की, ठीक है, तीन जो है फुल फॉर्म आप ध्यान में रखें। यह एक प्रिंटर युक्ति है। क्या है ये? एक प्रिंटर युक्ति है। इसका ईवीएम के बैलेट यूनिट और कंट्रोल यूनिट से इसको जोड़ा जाता है। मतदान होते ही प्रिंटर द्वारा एक बैलेट पर्ची प्रिंट होती है, जिस पर उम्मीदवार का पूरा डिटेल यानी क्रमांक, नाम, चुनाव चिन्ह अंकित होता है। यह पर्ची सात सेकंड तक एक पारदर्शी बॉक्स में मतदाता को दिखाई देती है और उसके बाद पर्ची प्रिंटर के ड्रॉप बॉक्स में चली जाती है। बीप की आवाज़ सुनाई देती है, तो बिल्कुल सुनाई देती है। इस प्रकार मतदान की प्रक्रिया पूर्ण होती है। इससे मतदाता यह जान सकता है कि उसने जिस उम्मीदवार को वोट दिया है उसे ही वोट मिला है या नहीं है या नहीं। इसके उपयोग से निर्वाचन प्रक्रिया में निष्पक्षता व विश्वसनीयता बढ़ी है। तो पहले देखिए इसमें भी बहुत ज्यादा गड़बड़ हुआ करती थी जब ये मशीन नहीं थी।
अंगूठे के निशान किसी और के ले लिया जाते थे और फिर नाम किसी और का चल जाता था। इस तरीके से जो है वो गड़बड़ होती भी थी और कहीं से भी अंगूठे का निशान लगवा के और वहाँ पर ऐड कर दिया जाता था। मतगणना में विवाद की स्थिति में इन पर्चियों की सहायता ली जा सकती है। तो इस प्रकार गीता को पता चल गया, बाकी सब जो भी विद्यार्थी थे कक्षा में उन सबको मतदान प्रक्रिया की जानकारी प्राप्त हो गई। सुव्यवस्थित मतदाता शिक्षा और निर्वाचक सहभागिता स्वीप, तो ये क्या होता है? तो यहाँ पर जो निर्वाचन प्रक्रिया के बारे में शिक्षा दे, सुव्यवस्थित मतदाता शिक्षा शिक्षित करे और उनकी सहभागिता को बढ़ाए, यानी ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वह वोट देने पहुँचे। मतदाताओं, नागरिकों और निर्वाचकों को निर्वाचन प्रक्रिया के बारे में प्रशिक्षित करने और उनकी सहभागिता बढ़ाने हेतु निर्वाचन विभाग द्वारा बहुमुखी कार्यक्रम को सुव्यवस्थित मतदाता शिक्षा और निर्वाचक सहभागिता कहते हैं। तो इस कार्यक्रम के दो मुख्य उद्देश्य हैं, कौन-कौन से हैं? सबसे पहले है सूचित मतदान, निश्चित, निष्पक्ष व नीतिपरक मतदान हो। इसका उद्देश्य ये है कि निष्पक्ष हो मतदान और नीतिपरक हो। दूसरा है सूचित मतदान, यानी जागरूकता के साथ मतदान करना। अब कई लोग जो हैं वो ये सोचते हैं कि हमें क्या करना, किसी ने भी हमारे लिए कुछ भी नहीं किया है, तो वो लोग क्या करते हैं, वोट देने ही नहीं जाते हैं। तो ये सबसे गलत बात है, क्योंकि ये आपका अधिकार है। यदि आपको कोई पसंद नहीं आता है तो आप अपना एक अलग विकल्प चुन सकते हो, नोटा पर मतदान कर सकते हो, ठीक है। और यदि आपको कोई भी उम्मीदवार पसंद है तो आप उसको वोट दे सकते हो। तो ज़्यादा से ज़्यादा मतदान जो है उसके लिए जागरूक करना इसका मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट देखिए, सूचना का अधिकार। अब यहाँ से जो है प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है, चाहे याद नहीं है मुझे फ़र्स्ट ग्रेड है या 2nd grade है, वहाँ पर भी पूछा गया है कि सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ। कभी-कभी समाज के विभिन्न वर्गों और सामाजिक संगठनों द्वारा किसी खास कानून को बनाने के लिए सरकार से मांग की जाती है। इन मांगों के प्रति सरकार संवेदनशील होते हुए भी कानून का निर्माण करती है। ऐसा ही एक उदाहरण हमारे rajasthan में भी देखने को मिलता है। rajasthan के राजसमंद जिले की भीम तहसील के देव डूंगरी गाँव में मजदूरों एवं किसानों ने अपनी मजदूरी से संबंधित सरकारी रिकॉर्ड जैसे हाजिरी, भुगतान रजिस्टर, इनकी प्रतियाँ मांगने के लिए संघर्ष किया। इसी मांग के आधार पर सन 2000 में rajasthan सूचना का अधिकार कानून बनाने वाला पहला राज्य बना। ये पूछा जा सकता है कि rajasthan सूचना का अधिकार बनाने वाला पहला राज्य बना था जिसने इसकी मांग की।
धीरे धीरे सूचना के अधिकार का संघर्ष आंदोलन का रूप लेते हुए राष्ट्रव्यापी हो गया। जनता की भावना को स्वीकार करते हुए भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 बनाया, ठीक है। अब भारत सरकार के संदर्भ में यदि आपके पास जो है वो क्वेश्चन आ जाए, तब आप सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 करेंगे, ठीक है। और अलग से यदि क्वेश्चन आता है कि सबसे पहले सूचना का अधिकार कानून बनाने वाला राज्य कौन सा बना, तो rajasthan बना सन 2000 में, ठीक है। इसको ध्यान में समझना है, क्योंकि एक बच्चे ने मुझसे ये क्वेश्चन पूछा था कि rajasthan में सूचना का अधिकार कानून कब बना, ठीक है, तब आप यही आंसर करेंगे, ठीक है। और भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 बनाया जो सभी राज्यों में लागू हुआ। यह कानून सरकारी स्तर पर जन भागीदारी एवं पारदर्शिता को बढ़ाने का शक्तिशाली कदम साबित हुआ। इस कानून के माध्यम से आम व्यक्ति सरकार किसी भी सरकारी विभाग से सूचना प्राप्त कर सकता है। तो कोई भी यदि आपको कोई भी क्वेश्चन होता है आपके माइंड में, तो आप सूचना का अधिकार के अधिनियम के अंतर्गत आप लोग कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हो। निशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम। शिक्षा को सरल और सुलभ बनाने के उद्देश्य से भारत सरकार द्वारा यह अधिनियम सन 2009 में बनाया गया। इसी तरह rajasthan सरकार ने rajasthan निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2010 बनाया, जो अप्रैल 2011 से लागू हुआ। इस अधिनियम में 6 से 14 आयु के वर्ग के बच्चों को निशुल्क और अनिवार्य प्रारंभिक शिक्षा, तो 6 से 14 यानी कि वह क्लास फर्स्ट में एडमिशन ले लेता है और एट्थ तक यानी कि 14 वर्ष की आयु हो चुकी है उसकी, तो कक्षा 1 से 8 तक प्रावधान किया गया ताकि कोई भी बच्चा जो है वो शिक्षा से वंचित ना रह सके। इस अधिनियम के तहत बच्चा अपनी आयु अनुसार निर्धारित कक्षा में कभी भी प्रवेश ले सकता है। निजी स्कूलों में कमजोर और पिछड़े वर्ग के बच्चों के लिए 25% सीटें जो हैं वो आरक्षित होती हैं, जिसके बदले सरकार द्वारा तय राशि निजी स्कूलों को भी दी जाती है। तो हर स्कूलों में ये है प्रावधान कि 25% सीटें जो हैं वो कमजोर वर्ग के बच्चों के लिए रखिए, चाहे कोई भी प्राइवेट स्कूल हो। और ये याद रखिएगा कि 6 से 14 आयु के बच्चों को निशुल्क एवं अनिवार्य प्रारंभिक शिक्षा जो है उसका प्रावधान किया गया। 1 अप्रैल 2011 से ये लागू हुआ। तो ये छियासीवां संविधान संशोधन के अंतर्गत किया गया। बाल अधिकार 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को संयुक्त राष्ट्र की आम सभा द्वारा बाल अधिकार समझौते को पारित किया गया। बाल अधिकार समझौता ऐसा पहला अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जो सभी बच्चों के नागरिक, सांस्कृतिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक अधिकारों को मान्यता देता है। इस बाल अधिकार समझौते पर भारत ने उन्नीस सौ बानवे में हस्ताक्षर कर अपनी प्रतिबद्धता व्यक्त की। बच्चों के ये अधिकार चार मूल सिद्धांतों पर आधारित हैं। कौन से? जीने का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, विकास का अधिकार और सहभागिता का अधिकार जो है इसमें शामिल है। ठीक है, तो देखिए चैप्टर मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर में आपको केवल पढ़ने को ज़्यादा मिलेगा, समझने को ज़्यादा मिलेगा और यहाँ याद करने के लिए आपको बहुत कम मिलेगा। राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग एवं rajasthan राज्य बाल संरक्षण समिति बाल संरक्षण के मुद्दों की सामुदायिक स्तर पर क्रियान्वयन व जागरूकता हेतु कार्य करती है। नेक्स्ट देखिए चाइल्ड हेल्पलाइन। तो यहाँ बच्चों के लिए चाइल्ड हेल्पलाइन है। तो इसमें क्या है कि राज्य में कठिनाइयों में घिरे पीड़ित, उपेक्षित, लावारिस, देखरेख और संरक्षण की जरूरत वाले जो बच्चे हैं उनको 24 घंटे निःशुल्क आपातकालीन पहुँच सेवा 1098 टोल फ्री नंबर है, ये टेलीफोन सेवा संचालित की गई है। यदि कोई भी बालक तो उसके साथ जो है वो बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है तो वह इस नंबर पर डायल करके और वह अपनी परिस्थिति को बता सकता है और जिसके लिए उसकी पूरी तरीके से सहायता की जाएगी। rajasthan में बाल संरक्षण की चुनौतियाँ जैसे बाल विवाह, कन्या भ्रूण हत्या, बाल लिंगानुपात, बाल श्रम, कुपोषण आदि के उन्मूलन एवं सुधार के लिए राज्य सरकार प्रयासरत है। तो देखिए कई तरीके की योजनाएँ जो हैं वो चलाई गई हैं। हालाँकि यहाँ पर आप देखेंगे कि 100 में से केवल 10% लोग जो हैं वही अपने अधिकारों के लिए जागरूक रहते हैं। आप लोगों ने न्यूज़ वगैरह में भी देखा होगा कि कई जो छोटी बच्चियाँ हैं वह पुलिस थाने में जाकर जो है वह लिखवाती हैं वहाँ रिपोर्ट कि हमारी शादी जो है वो जल्दी की जा रही है। ठीक है, कई जो हैं जो स्त्रियाँ होती हैं तो वह भी जाती हैं कि उनके परिवार वालों की वजह से कन्या भ्रूण हत्या जो है वह उसके साथ जो है वह किया जा रहा है। ठीक है, तो ये चीजें जो है 100 में से केवल 10% जो लोग हैं वही आगे बढ़कर आए हैं। यदि 100 में से 100 लोग जो हैं वो परसेंट लोग जो हैं वो आगे बढ़ते हैं और इन चीजों से अपने अधिकारों को देखते हैं कि हाँ ये मेरा अधिकार है और हमें जो है कोई भी इस चीज के लिए परेशान नहीं कर सकता है, ये हमारा राइट है, तो सारी समस्याएँ जो हैं वह खत्म हो जाएँ। rajasthan संपर्क पोर्टल। राज्य सरकार ने सितंबर 2019 को जन सामान्य की शिकायतों को दर्ज करने और समस्याओं का निराकरण करने का अभिनव प्रयास प्रारंभ किया है। इस पर कोई भी व्यक्ति कार्यालय में उपस्थित हुए बिना समस्याओं को ऑनलाइन दर्ज करवा सकता है।
पंचायत समिति और जिला स्तर पर rajasthan संपर्क केंद्रों पर निशुल्क रूप से शिकायतों को दर्ज कराने की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। सिटीजन कॉल सेंटर 181 से शिकायत को दर्ज कराने और उसकी सूचना प्राप्त करने की निशुल्क सुविधा जो है वो प्रदान की गई है। तो rajasthan संपर्क पोर्टल जहाँ पर आप अपनी समस्याओं को ऑनलाइन दर्ज करवा सकते हो। नेक्स्ट देखिए, साइबर सुरक्षा एवं साइबर अपराध। क्या होता है ये साइबर अपराध? और जो कि इसकी जो बढ़ने की तादाद जो है वो अब बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो यह एक तरह की सुरक्षा है जो इंटरनेट से जुड़े हुए सिस्टम के लिए होती है। इसमें हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, डाटा को साइबर अपराध से बचाने, सुरक्षित रखने का काम किया जाता है। बड़े-बड़े कंप्यूटर विशेषज्ञ, आईटी के प्रशिक्षित लोग इस तरह के काम करने में सक्षम होते हैं। और आए दिन आप देखते भी हैं कि वहाँ पर हमने ये चीज़ जो है, जो भी विशेषज्ञ होते हैं वो लोग पकड़ भी लेते हैं, क्योंकि उन्हें इनके बारे में ज़्यादा नॉलेज होती है। साइबर सुरक्षा हमलों के प्रकार कौन-कौन से प्रकार हो सकते हैं? बदलती तकनीकी के कारण हमारी सुरक्षा हमारे लिए काफ़ी चुनौती भरा काम हो गया है। साइबर धमकियों, अपराधों से बचने के लिए हमें हमारी जानकारी को सुरक्षित रखना काफ़ी जरूरी है। आपने भी देखा होगा, एक कोई गेम चलता था तो उस गेम के पीछे जो है वो बच्चे बहुत ज़्यादा पागल हो रहे थे और उस गेम के लिए आपने देखा कई बच्चों ने सुसाइड भी कर लिया था। ठीक है, तो ये इसी तरीके की चीज़ें होती हैं जो कि उकसाती हैं, ये काम करने के लिए उकसाती है। और गेम ऐसी चीज़ होती है जिसमें बच्चा जो है वो फर्स्ट स्टेप पार कर लेता है तो उसका मन करता है सेकंड स्टेप पर भी जाया जाए, उसके बाद वो थर्ड स्टेप पर जाता है और उसे उसे ये चीज़ नहीं पता होती है कि वो किस दिशा की ओर बढ़ रहा है। रेनसमवेयर यह एक तरह का वायरस होता है जो कि अपराधी द्वारा लोगों के कंप्यूटर और सिस्टम में हमला करके फाइलों को नुकसान पहुंचाता है। तो ये क्या होता है? तो ये जो अपराध करने वाला अपराधी होता है वो क्या करता है, दूसरों के कंप्यूटर और सिस्टम में क्या करता है, हमला करके और उनकी फाइलों को नुकसान पहुँचा देता है। फिर उसके बाद अपराधी कंप्यूटर या सिस्टम के मालिक से राशि वसूलता है और तभी उसके सिस्टम को छोड़ता है। ठीक है, तो देखिए वो कहते हैं कि कंप्यूटर जो है उनका हैक कर लिया, मोबाइल जो है वो हैक कर लिया, तो वो यही होता है। फिर देखिए मालवेयर। मालवेयर यह कंप्यूटर की किसी फाइल या फिर प्रोग्राम को नुकसान पहुंचाता है, जैसे कि कंप्यूटर वायरस, वॉर्म और ट्रोजन।
नेक्स्ट देखिए, साइबर धोखाधड़ी। इसमें वार्तालाप के माध्यम से चालाकी से लोगों को जाल में फंसाया जाता है ताकि उन उनसे उनके निजी डाटा, पासवर्ड आदि की जानकारी ली जा सके। तो आप लोगों ने सुना भी होगा कि उनके अकाउंट से, बैंक के अकाउंट से सारा जो भी धन था उनका निकाल लिया गया, ठीक है। उनसे किसी तरीके से उन्हें जाल में फंसा कर चालाकी से उनसे उनका निजी डाटा और पासवर्ड चुरा लिया गया। तो ऐसे भी कार्य होते हैं। फिशिंग एवं स्पूफिंग इसके एग्जाम्पल हैं। फिशिंग क्या है? यह एक तरह की ठगी का एक तरीका है जिसमें लोगों को प्रतिष्ठित या विश्वस्त संस्थानों के नाम से फर्जी ईमेल भेजा जाता है। इस तरह के मेल का उद्देश्य जरूरी डाटा को चुराना होता है, जैसे क्रेडिट कार्ड हो गया, नेट बैंकिंग की जानकारी हो गई। तो स्पूफिंग देखिए, इसमें ठगी करने वाला व्यक्ति किसी वैध व्यवसाय, पड़ोसी या विश्वस्त होने के बहाने से किसी अन्य की पहचान या व्यक्तिगत जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करता है। तो ये भी साइबर धोखाधड़ी जो है, यह भी बहुत ही बढ़ चढ़कर जो है वो कार्य कर रही है। हालाँकि इसके लिए इनको पकड़ा भी जा रहा है। और नेक्स्ट देखिए, तो इस साइबर सुरक्षा के क्या उपाय हैं? साइबर सुरक्षा के लिए अपने पासवर्ड या एटीएम पिन को गोपनीय रखें। तो आपको सभी बोलते भी हैं कि पासवर्ड किसी को ना बताएँ या एटीएम का जो पिन होता है वह किसी को ना बताएँ और समय-समय पर बदलते रहें। यदि आपको ये महसूस होता है कि हमारा पासवर्ड जो है वो शायद किसी ने चुरा लिया है या किसी को पता चल गया है या एटीएम पिन जो है वह किसी ने देख लिया था, तो क्या करना है आपको, उसको चेंज कर देना है। अपने कंप्यूटर व लैपटॉप में नवीनतम एंटीवायरस सॉफ्टवेयर जो है वह डालते रहें। किसी को भी फोन या ईमेल पर व्यक्तिगत जानकारी न देवें। एटीएम व बैंक खातों से संबंधित धोखाधड़ी की सूचना तत्काल संबंधित बैंक को देवें। साइबर अपराध की स्थिति में नागरिक national cyber crime reporting portal पर ऑनलाइन शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। वर्तमान समय में इस राज्य के विकास के लिए ऐसे कई प्रकार के राजकीय प्रयासों की पहल की जा रही है, जिसके फलस्वरूप महिलाओं की स्थिति में भी सुधार हो रहा है। महिला सशक्तिकरण के लिए अनेक कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। प्रत्येक नागरिकों को यह एहसास दिलाने के लिए कि उनका मत जो है देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। स्वीप व मतदाता जागरूकता अभियान चलाया गया। समस्त वर्गों के कार्य के प्रति जवाबदेही हेतु सूचना का अधिकार तो बच्चों के लिए निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का कानून बेहतरी के लिए बनाया गया है। वहीं नवीन तकनीकी को अपनाने, अपने कार्य को सुगम बनाने के साथ छिपे चले आए साइबर अपराधों से बचने के लिए भी जागरूकता कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। इस प्रकार कहा जा सकता है कि जन जागरूकता एवं सामाजिक सुधार हेतु किए जाने वाले राजकीय प्रयास ही उस राज्य को प्रगति पथ पर आगे बढ़ाते हैं। अब देखिए, यहाँ पर जो हमने देखा, इसका निचोड़ देखा इस चैप्टर का, तो हमें यही पता लगा कि जन जागरूकता यानी कि जो लोग हैं उनको जागरूक किया जाना चाहिए, उनको हर चीज के बारे में पता होना चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए। अब कई जो हैं वो काम तो करते चले जाते हैं, लेकिन वो पीछे मुड़कर नहीं देखते हैं कि उनके साथ भी धोखाधड़ी हो सकती है, तो अपना बचाव जो है वह उनको करना चाहिए। तो यहाँ पर जब किसी चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं होती है तो उसको अच्छे तरीके से और पूरे तरीके से समझना जरूरी होता है। ये वही होता है जैसे कि आप लोग एग्जाम्पल के लिए कि वीडियो देखते हैं, ठीक है, और वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक ना देखकर क्या करते हैं, बीच में से स्टार्ट कर देते हैं। आपको यही नहीं पता रहता है कि ये चैप्टर किस पर आधारित है, तो तभी जो है वो चीज़ें समझ में नहीं आती है। तो इसीलिए मेरा हमेशा यही बोलना होता है, कोई भी चीज़ आप करते हो, पढ़ते हो यदि, तो उसको आप पूरा पढ़ो। तो चलिए ये चैप्टर होता है complete. शब्दावली देखिए, नोटा, वीवीपीएटी और स्वीप। तो ये मैंने आपको बता दिया था। नोटा का अर्थ है इनमें से कोई नहीं, none of above. VVPAT voter verifiable paper audit trail, और स्वीप है सुव्यवस्थित मतदाता शिक्षा और निर्वाचक सहभागिता। या देखिए फुल फॉर्म जो है systematic voters education and electoral participation programme, ठीक है। फुल फॉर्म जो है वो आपको इस चैप्टर में याद रखनी है और कौन-कौन से अधिनियम हैं, कब पारित हुए, ये याद रखना है। तो इस पूरे चैप्टर में इतना ही था। तो चलिए अब अभ्यास प्रश्न करते हैं, फटाफट से आंसर देने की कोशिश करें। सन 2011 की जनगणना के अनुसार rajasthan की महिला साक्षरता दर कितनी है? तो हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था कि यहाँ पर बावन दशमलव एक दो प्रतिशत जो है वो महिला साक्षरता दर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए।
क्वेश्चन टू देखिए, भूदान आंदोलन के जनक हैं महात्मा गांधी, हीरालाल शास्त्री, जवाहरलाल नेहरू या विनोबा भावे। तो बिल्कुल याद भी रख सकते हो आप कि भूदान में भ है और विनोबा भावे में भी भ है, तो ऐसे जो है वो एग्जाम में याद आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्तंभ ए को स्तंभ बी से जो है वो मिलान करना है। तो हमने इनकी फुल फॉर्म देखी थी, जिसमें जो भी आसान है सबसे पहले उनको देख लीजिए। ईवीएम, ईवीएम की हमने देखी थी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। नोटा बिल्कुल हमने अभी देखा था नन ऑफ द अबव, ठीक है, यानी कि इनमें से कोई नहीं। वीवीपीएटी इसकी फुल फॉर्म देखिए, voter verifiable paper audit trail. मजदूर किसान शक्ति संगठन, तो इसको थोड़ा सा बाद में देखेंगे। इसको देखिए बाल अधिकार समझौता, तो ये क्या है, ये सूचना का अधिकार के अंतर्गत हमने पढ़ा था। मजदूर किसान शक्ति संगठन, तो संयुक्त राष्ट्र संघ से ये संबंधित होगा, ठीक है। तो एग्जाम में भी आप ऐसा ही करिए, जो आपको पहले आते हैं पहले उनको आप देख लीजिए, जो आपको नहीं आता है तो वो जो अंत में रह जाएगा वही आपका उत्तर हो जाएगा। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न देखिए, स्वीप कार्यक्रम क्या है? तो इस कार्यक्रम में हमने क्या देखा था कि इसमें जो जो भी मतदाता हैं उनको उचित तरीके से शिक्षा मिल सके और जो निर्वाचक है उसकी सहभागिता हो, ठीक है। बाल अधिकार के बारे में जानिए, तो बाल अधिकारों के बारे में हमने पढ़ा था कि जो बालक है उनको अपने अधिकारों के बारे में पता होना चाहिए, उनके लिए जो है एक नंबर जो है वह भी जारी किया गया था जिससे कि वो अपनी जो भी समस्याएँ हैं वह जाकर बता सकें। नेक्स्ट देखिए, राज्य महिला आयोग का गठन कब किया गया? तो कब किया गया था? ये 1999 में किया गया था rajasthan राज्य महिला आयोग का गठन। इसमें क्या किया गया था? वही उसी तरीके से ही जैसे बाल अधिकारों के बारे में बालकों को ऐसे अधिकार जो है वो प्रोवाइड कराए गए जिससे कि उनकी कठिनाइयां, उनकी समस्याएं जो है उनका निराकरण हो सके। उसी तरीके से यहाँ पर महिलाओं के प्रति जो भेदभाव है उनको दूर करने, उनकी दशा सुधारने में बहुत सारे कदम जो है वो उठाए गए थे। लघु उत्तरात्मक प्रश्न, भूदान आंदोलन का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था भूदान आंदोलन जो है वो सबसे पहले जो है भूमि का दान जो है प्रारंभ किसने किया था? तो यहाँ पर जो तेलंगाना था वहां पर विनोबा भावे ने सबसे पहले प्रारंभ किया था। उनका यही उद्देश्य था कि जो भी जमींदार हैं, जो भी बड़े लोग हैं, उच्च वर्ग के लोग हैं, वह निम्न वर्ग के लोग को भूमि जो है वो दान करें, छोटा सा टुकड़ा जो है वह दान करें, ठीक है, जिससे कि जो गरीबी है, जो भी विषमताएं हैं तो वो भी समाप्त होंगी।
सामाजिक सुधार में योगदान देने वाले समाज सुधारकों के नाम बताइए। तो हमने बहुत सारे जो हैं समाज सुधारकों के नाम पढ़े थे। तो हमने जो है दयानंद सरस्वती, गोविंद गुरु और हरिबाबू उपाध्याय इनके बारे में पढ़ा था, राजा राम मोहन राय के बारे में पढ़ा, ज्योतिबा फूले के बारे में पढ़ा, महात्मा गांधी इनके बारे में पढ़ा। साइबर सुरक्षा के उपाय बताइए। तो बिल्कुल हमने लास्ट में जब चैप्टर खत्म हो रहा था तभी हमने इस चीज को पढ़ा था कि साइबर सुरक्षा जो है उसके उपाय क्या-क्या रहेंगे। तो क्या पढ़ा था सोचिए आप। तो यहाँ पर हमने पढ़ा था कि जो एटीएम का जो पिन नंबर होता है, पासवर्ड होता है, उसको छुपा के रखना, ठीक है, उसको किसी और को ना बताना। यदि पता लग भी जाए तो क्या करना, उसको चेंज कर लेना। और, और भी कोई धोखाधड़ी है तो आप सीधे एटीएम या बैंक खाते से, खाते से संबंधित जो है, जो बैंक है वहां पर आप लोग संपर्क करें और अपनी जो भी परेशानी है वो बताएं। इसके लिए ऑनलाइन शिकायत जो है वह भी दर्ज होती है। तो ये चैप्टर जो है वो बिल्कुल complete होता है और मैंने अपने तरीके से आप लोगों को यहाँ समझाने की कोशिश की है। तो आठ चैप्टर आपके पूरे हुए, उसके बाद हम नाइन चैप्टर जो है वो पढ़ेंगे। तो नाइन चैप्टर जो है वो आपका ग्रामीण और शहरी प्रशासन के बारे में होगा, यानी polity के संबंध में होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.